आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन में हमें दिया है कि एक सॉल्यूशन है, उसको प्रिपेयर किया गया है जब हमने डिसॉल्व किया 60 ग्राम methyl alcohol और 120 ग्राम वाटर। हमें कैलकुलेट करना है यहाँ पे mole fraction of methyl alcohol and water. ठीक है, हमारे पास दो चीज़ें हैं यहाँ पे, एक तो methyl alcohol, ठीक है, जिसका फॉर्मूला क्या हो गया सी एच थ्री ओ एच, एक हो गया हमारे पास वाटर जिसका फॉर्मूला हो गया एच टू ओ। ठीक है, तो हम, हमने क्या किया, हमने डिसॉल्व किया 60 ग्राम methyl alcohol, 120 ग्राम वाटर। हमें कैलकुलेट करना है mole fraction. तो सबसे पहले हम यहाँ पे इसका मॉलिक्यूलर मास कैलकुलेट करते हैं क्योंकि हमें मोल्स चाहिए होंगे। तो मॉलिक्यूलर मास methyl alcohol का क्या हो जाएगा, कार्बन का 12 प्लस 4 हाइड्रोजन है प्लस एक ऑक्सीजन, तो ये हो जाएगा यहाँ से 32, ठीक है, ग्राम पर मोल। और सिमिलरली वाटर का अगर कैलकुलेट करें तो ये हो जाएगा 2 plus 16 that is equal to 18 gram per mole. ठीक है, अब हम निकालेंगे यहाँ पे moles, moles of methyl alcohol. Given mass कितना है 60, मोलर मास कितना है 32, तो ये हो जाएगा यहाँ से 1.875 मोल। सिमिलरली मोल्स ऑफ वाटर निकालेंगे तो मोल्स ऑफ वाटर हो जाएगा 120 अपॉन 18, तो ये आ जाएगा यहाँ से six point six point six six seven moles. ठीक है, अब हमें निकालना है mole fraction of methyl alcohol. X mole fraction denote करता है तो वो हो जाएगा moles of methyl alcohol upon total moles. ठीक है, तो ये मोल्स ऑफ methyl alcohol कितना है 1.875, टोटल मोल्स कितने हैं 1.875 प्लस 6.667। तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो ये आएगा यहाँ से 0.220। ओके, और यूनिट कोई भी नहीं होती इसकी क्योंकि ये फ्रैक्शन है। और फिर अगर हम देखें mole fraction of water तो हमें पता है टोटल mole fraction का सम कितना होता है 1, तो अगर एक का दिया हुआ है दूसरे का निकाले तो 1 माइनस पॉइंट टू टू जीरो कर सकते हैं, तो ये आ जाएगा यहाँ से 0.780। ओके, तो ये हमारा mole fraction आ जाएगा दोनों ही चीज़ों का। Okay, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।